वेंक्या नाइडू अपने दो दिन के जारखंड यात्रा पर शुक्रुवार को राची पहुचे बरसामुंडा एरपोर्ट पर प्रदेश के राज़िपाल द्रौपती मुर्मू मुख्यमंती रगवर्दास मुख्य सचिव राजबाला वर्मा ने फूलो का गुलदस्ता दे प्रभात तारा मैदान में कारेक्रम में शामिल हुए वेंक्या नाइडू ने कारेक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि मुझे खुशी है कि ऐसे मौके पर मैं यहां हूँ विकास के लिए साक्षवर्ता अनिवार रहे इतनी संक्या में लोग आए यह अभियान स्वाभिमान के लिए है एपलिए कि खुशी नाइड ओन जे लुशी पहर इतनी स्वाभटे इतनी स्वाभिमान के इतना क्या थार रहे इतनी संतर रहे इतनी संदानीário में खुशी वह हुशी हुशी महिए उसे माणकिनों पाकत, राजसर बावनेशितनी मर्थोष कहुता वीज़ोग। एकी फिर्कों रेंगर का लामँदा सकते। मिसी पुपेंगों और उनको इप्जादी, और उनको इप्जिप्जादी, और तक्सुम को अच्छन पॉन्ची पापिछे वो तोंगी मुदा सकते। और लामणां, हमेरे समगध़ कोई परिपूलेदी। अबिश्बूनों कि बारा वारा हुआ। योगी हमें जोगी नाज़े को तोष करना है और देदी से फिकास करना है पोचेश के नाज़ेवा देवा संदागी को पुपी दरशे संदो को ना भोगा जो कि फिर्मी बोला होगा। खाइब पर जोगा पुपा और धुर्मी आज़े का संदो को ते इस अवियां चुपा अंध्रा वारा वलूब ऑठेट तो आज़े इस वावियान सब्दुन आज़े मान के लिए ये अवियान है। कि केवल सारकारी आइपन नहीं, एकार का सब्मी रेपोस्टिर का है, सब्मी जातेर वासियों करें, तो मैं सबसे पहले, उक्योंची को लजवाद जयाता हूँ, कारण के वुदो लिजिता, तेरा सुजाओ के अप्सार रहुमें, अम्तला अत्रिस वासरता दोगें, आवर अ का आयोते जिया, केवल सभाले रचा, उन्माने इसम्वाद परक्राइट वाने, तुद रुची देख, अपना बच्दाइट से, बड़ा ये वाटी बड़ाया, बच्छार पर के अजाने पर चलाया, अच्छा परईटी आसिस किया, ऐसा परक्षाइट तो आप राजधानी राची में जहरीली शराप के सेवन से हुई आम लोगों की मौत के बाद बीजेपी के अंदर और विपक्षी दल से विरोध की आवाज उठने लगी है जहां बीजेपी के केंदरी मंतरी जहल सिन्हा और सांसद राम टहल चौधरी ने राज्य सरकार द्वारा शराप की विक्री का विरोध किया है वहीं नेता प्रतिपक्ष ने भी शराप से हो रही मौतों पर सरकार को खे रहा है देखे रपोर्ट जहारकर में सरकार के खुछ शराप बेजने के फैसले का विरोध कर रहे नेताओ को नकली शराप से हुई मौतों ने एक बार फिर बोलने का मौका दे दिया है पिछले दिनों अखली शुराब की सेवन के बाद हुई मौतों के बाद बीजीपी नेताओं ने सरकार के खिलाब बोला शुरू कर दिया है पार्टी के वरिष्ट मंत्री और सांसद सहीत कई बड़े नेता सरकार के इस फैसले का विरोध कर रहे हैं बीजीपी सांसद राम टहल चौजवी ने फिर एक बार इस मुद्दे पर भगावती तेवर दिखाते वे राज सरकार की ख़जाई की उनके अनुसार राजो के 80 से 90 प्रतिशत जन्ता शुराब बंदी के पक्ष में है जबकि केंदरी राजो मंत्री जैनत सिनहा ने भी जार्खन में पूर्ण शुराब बंदी की पकालत की है अलाकि उन्होंने इसे अपने नीची राए बताया और समाज के साथ सरकार की राए पर ठोस फैसला लेने की बात कहीं लेकिए सराब कई राजियों में बंद है और इसलिए सबसे पहले हमने इसका बिरोद किया कि सरकार को सराब नहीं बेचना चाहिए और सराब से ही नुक्सान हो रहा है जौन जौन बेटी बहने विद्वा हो रहे हैं चोटे-चोटे परिवार के उसके साथ क्या बीटता है यह हम लोग राज दिन देख रहे हैं इसलिए किसी भी कीमत पर सरकार को दारू नहीं बेचना चाहिए बल्कि इस पर पाबंदी रहे हैं और हम जब राजनीती में नहीं थे छोटे से ही हम इसका विरोधी रहे हैं सवाल है कि हम लोग विरोधी कर सकते हैं लाठी तो नहीं मार सकते हैं अब सरकार जो है हम लोग सरकार को बात बता रहे हैं मुक्मंतरी को इनको गंवित्रा पुरवक लेना चाहिए और यह प्रतिनी नहीं हम समते हैं 90% 80% लोग चाहते हैं कि शराब बंदी हो पुरे जार जनता चाहती है मैं बिल्कुल शराब बंदी के पक्षदार हूं लेकिन इसमें यह मेरा निजी मेरा ख्याल है यह मेरी निजी सोंच है लेकिन कहीं भी कोई भी बड़े कदम लेने के लिए कोई भी नीती के लिए एक पूरे समाज में एक समझोता बननी चाहिए और नीती सही बननी चाहिए और अमल करने के लिए हमारे पस पूरे साधन होने चाहिए तो ये एक लंबी प्रक्रिया होती है तो मेरे निजी सोच तो आप छोड़ दीजे आप देखिए कि हम लोग राज्य में समाज में हम लोग कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं अगर कर सकते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं इसका अधियन होना चाहिए राज्ज में शुराब बंदी को लेकर बीजेपी के कई बड़े नेतार अगुवदास सरकार के खलाब आवास तो बुलंद कर ही रहे हैं साथी विपक्ष भी नकरी शुराब से हुई मौतो और सरकार के खुद शुराब बेचने के फैसले पर सवाल भा रही है पूर्व मुख्यमंत्री सहनेता प्रदिपक्ष हेमन सोरे थे सरकार से मौतों का जवाब मांगते वे पूछा कि आखित सरकार के खुद शुराब बेचने के फैसले के पीछे मन्शा क्या है इसए पहला वाक्य नहीं है कई एक बिस्टै है कριसको लेकर के उनके मंत्री खुद मुखर हो चुके हैं लेकिन आ हम मुक्मंत्री जी अब ये मुद्निशय्य दिख रहा है अब उनकी विभागत पर कौन हस्तचेप करेगा किस मंतरी की ताकत है यह है उपलब्दी आज यहां अस्पताल में हम लोग देख रहे हैं हजार दिन की उपलब्दी उनकी गिफ्ट है यह दर्जन भर से अधिक लोग की मिरती हो चुकी है फिर भी इनकी कोई सुधी नहीं ले सरकार ने जिम्माही ऐसा दे रखा है कि अब जहरी बेचो आज कोई भी सराब या इस तरीकी का चीजों को सेवन करना या तो फिर उसको ऐसे कानूनी दाइरे में रखे कि लोग की पहुंच बिलकुल दूर हो या तो फिर ऐसा विवस्ता करें कि इसका परचला नहीं बंदो चाहे बड़े ग्रुप द्वारा शराब बेचने की बात हो या सरकार द्वारा खुद जारकर में शराब बिकरी का मामला हमेशा से चर्चा में रहा है सरकार के विरोधी क्या बीजिपी के अंदर भी सरकार के इस पैस्ते पर एक जुटता नहीं है और यही बगावती बोल सरकार को परेशान कर रहे हैं अब यह देखना है कि सरकार इस नए संकट से कैसे निजात पाती है राची से सयोगी कुनार के साथ राजी वरंजन की रिपोर्ट वहें जनाधिकार पार्टी के संरक्षक और मधेपुरा सांसत पपु यादव ने प्रेस कॉन्फरेंस कर बार रहत कारियों को लेकर बार पीडितों के लिए रहत सामगरी वित्रण को लेकर जानकारी दी इस दोरान पपु यादव ने कहा कि बार प्रभावित जिलों के प्रते गाउं को गोद लेकर जनाधिकार पार्टी वहां के बार पीडितों के लिए सभी तरह की सामगरी उपलप्त कराएगे जिन पच्छाइतों को नासूर बना दिया पांच-पच गौं पंचायत में गौं और अन सभी जिलों में एक एक गौं गोद लेने का अध्रम ने लिया है जिसमें पांच जिले में गोद ले लिया गया है और वहां पर 20 चापाकल उस गौं में सभी परिद सभी परिवार को कपड़ा सारी नूंगी बच्छों को कपड़ा अना मेडिकल एड और सभी परिवार को प्लास्टिक जिसमें कष्यार किसंगंज अररिया दर्भंगा इन जीलों में गोद लिये गौह में काम शुरू राजधानी राची इस्तित हाई कोट में अब छुटी के दिन यानी शनिवार को भी कोट में कामकाज होगा जिसकी शुरुवात कल से होनी है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के आग्रह पर हर शनिवार को भी कोट खोले जाएंगे मामले की जानकारी देते हुए जार्खन हाई कोट के रजिस्ट्रार जनरल अमभुशनात ने बताया कि शनिवार को कोट में खासकर आप्राधिक मामलों का निप्टारा किया जाएगा एक रिक्वेस्ट आया था सभी हाई को कि पुराने क्रिमिल मैटर्स हाई कोट में बहुत स्पेंडिंग है उनके निटारे के लिए अगर अपने से हुनरेबल जजजे अप्ट करें और सनिवार के दिन क्वोट लगाएं तो लोगों को बहुत रहात में देएगा हमारे हमार एक्टिंग की जर्सेस के इनिशेटिंग लिया और तीन बेंच गटित की गई है कल के लिए और यह निर्दर लिया गया है कि हर एक सनिवार को फॉर्जारी डिविजन बेंच के माट्रस के लिए पटना चले के बाढ़ अनुमंडल इस्तित विवहार नयाले में गोलियों की तरतरहाट से कोट परसर गूंज गया अपराधियों की फाइरिंग में एक कैदी मारा गया जिसकी पहचान गुडू सिंग के रूप में की कर दिया साइलेंसर लगी पिस्टल से तीन अपराधियों ने ताबटोड फाइरिंग की फाइरिंग में कैदी गुडू सिंग की मौत हूगई सूत्रों के मताबक हमला वर गुडू सिंग की हत्या करने के मनसूबे से आय थे फिलहाल पुलेस अपराधियों की तलाश में पुलिस के 25 पुलिस कर्मियों को निलंबित कर दिया गया है इनमें कोर्ट सुरक्षा में तैनात 2 सब इस्पेक्टर और 19 कॉंस्टेबल शामिल है जबकि 4 पुलिस कर्मी जेल से कैदियों के साथ आये थे ADG मुख्याले S के सिंगल ने ये जानकारी दी फिलाल इस मामले में पटना SSP मनु महराज ने पुलिस मुख्याले से रिपोर्ट मांगी है